नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, रियासना आपके साथ है। बिहार में बिहार बोर्ड 10वीं की परीक्षा चल रही है और बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स शामिल हो रहे हैं। वहीं अगर हम बात करें कि परीक्षाओं में कुछ कुछ ऐसी घटनाओं का, तो अक्सर बिहार में कुछ ना कुछ होता रहता है। पहले भी हमने देखा है कि किस तरीके से लड़कियां परीक्षा छोड़ने को तैयार नहीं होती हैं, किसी की शादी हो रही होती है तो किसी का कुछ हो रहा होता है। अब ऐसा ही एक मामला सामने आया है जहाँ एक गर्भवती महिला मुजफ्फरपुर के MDDM college केंद्र पर एग्जाम देने पहुंची थी और वहीं उसे प्रसव पीड़ा होना शुरू हो गया और ठीक एक घंटे बाद जब उसके दर्द बर्दाश्त के बाहर चले गए तो केंद्राधीक्षक जो थे उनको यह इन्फॉर्मेशन दिया गया, जिसके बाद एक अलग रूम में उन्हें शिफ्ट किया गया और आनन फानन में सदर अस्पताल भेजा गया, जहां देर शाम महिला ने एक बच्चे को जन्म दिया और बच्चे का नाम इम्तिहान रखा। बताएं आपको कि ये इसलिए इंस्पायरिंग हो जाती है क्योंकि हमने देखा है कि महिलाएं जो है अब आगे बढ़ रही हैं, पढ़ना चाहती हैं, आगे बढ़ना चाहती हैं। ऐसे में 10वीं की परीक्षा जो बेस होता है उसे कोई नहीं छोड़ना चाहता और सभी चाहते हैं कि किसी भी तरीके से हम अच्छे तरीके से आगे बढ़े। बताएं आपको कि जब यह घटना हुई तो इससे हमें बाकी बहुत सारी घटनाएं याद आती है कि किस तरीके से नवविवाहिता, जिनकी आज शादी होने वाली है, जिनकी आज ही शादी हुई है, सभी तरीके के महिलाएं जो है पहुंचती हैं एग्जाम देने, एग्जाम्स को नहीं छोड़ती हैं। और इस तरीके से हमें यह समझ में आता है कि बिहार में महिला सशक्तिकरण किस तरीके से आगे बढ़ रहा है। इसके अलावा अगर हम प्रशासन सरकार की बात करें तो लगातार महिलाओं के लिए आगे आए हैं। बिहार में खास तौर से महिलाओं पर उनका विभिन्न तरीके से और काफ़ी फोकस भी रहा है। बात करेंगे अगर हम शराबबंदी की तो महिलाओं को ध्यान में रखते हुए ही अभी क्या किया गया था, साइकिल योजना, पोशाक योजना, ना जाने बहुत सारी योजनाएं महिलाओं के लिए लाए गए। और वहीं अगर हम रिजर्वेशन की बात करें तो 35% आरक्षण दिए गए हैं सरकारी नौकरियों में। उसके अलावा 50% आरक्षण नगर निकाय, पंचायत विभागों में दिए गए हैं। और इसी तरीके से इन्हीं सभी चीज़ों को देखकर जज्बा आता है और ये हिम्मत आती है कि किसी भी हाल में परीक्षा तो देना ही होगा। लेकिन एक और बात यहाँ पे सामने आ रही है कि जिस तरीके से इस बार 10वीं की परीक्षा काफ़ी हाईलाइटेड रही है बिहार बोर्ड की, क्योंकि तेजस्वी यादव, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने जब से आवाज़ उठाना शुरू किया कि किस तरीके से परीक्षाओं में paper leak की खबरें आ रही हैं। पहले भी paper leak की खबरें आई, सोशल साइंस की परीक्षा रद्द कर दी गई 3 केंद्रों पर, और जो कि 8 मार्च को फिर से होना है। इसके अलावा कल भी अंग्रेजी की परीक्षा जो है उसमें paper leak की बातें सामने आई। एएन कॉलेज पटना में, एएन कॉलेज में इसका जमकर विरोध किया गया छात्रों के द्वारा परीक्षा दोबारा नहीं लेने के लिए। और जिस तरीके से paper leak हो रहा है, कुछ बच्चे जो सच में पढ़ाई करते हैं, मेहनत करते हैं, उनके ऊपर ये सवाल उठ रहा है किस तरीके से वो ठीक तरीके से परीक्षा नहीं दे पा रहे हैं, इन सभी चीज़ों से डिस्टर्ब हो रहे हैं। उसके अलावा बिहार में गड़बड़ियों की खबर लगातार आ रही है। इसके बाद भी बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है, बैंक के 3 कर्मियों को गिरफ्तार किया गया है।
और ऐसी खबरें लगातार आ रही। और अंग्रेजी पेपर वायरल को लेकर भी 2 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। तो इसके प्रॉस भी हैं, कॉन्स भी हैं। महिलाएं जिस तरीके से आगे बढ़ रही हैं, ऐसे में अगर paper leak जैसी खबरें आती है तो फिर हिम्मत टूट जाता है। फिलहाल खबर यही कि मुजफ्फरपुर के एक केंद्र पर महिला ने एक बच्चे को जन्म दिया और बच्चे का नाम रखा इम्तिहान। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।